Good morning everyone, seventh class. Today is sixteenth of December और डे है वेडनेसडे। आज हम करेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन, टेन, इलेवन जितने भी क्वेश्चन हैं उनको कंप्लीट करेंगे। हम पढ़ रहे हैं chapter number twelve. Chapter number twelve है रिप्रोडक्शन इन plants और आज हम इस चैप्टर को कंप्लीट कर लेंगे। अ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है मैचिंग, मैच करना है, ठीक है। Match item in column one with those in column two, ठीक है। कॉलम वन को कॉलम टू के साथ जो वो हमने मैच करना है, ठीक है। तो फर्स्ट कॉलम देख, कॉलम में देखते हैं, यहाँ पे लिखा है बड, ठीक है। बड का जो एग्जाम्पल है वो है ईस्ट, क्योंकि ईस्ट बडिंग प्रोसेस से जो वो प्रोड्यूस होता है, ठीक है। और नेक्स्ट है आइस। आइस यहाँ पे पोटैटो के साथ हम लोग कर सकते हैं, क्योंकि पोटैटो के में जो वाइट वाइट कलर का जो होता है, ठीक है, उसको जो वो हम लोग पोटैटो की आइज बोलते हैं, ठीक है। और फ्रेगमेंटेशन, फ्रेगमेंटेशन का जो भी स्पायरो, स्पायरोगेरा है, ठीक है, इस प्रोसेस से जो वो मतलब कि टूट के जो वो रिप्रोड्यूस होता है। तो फ्रेगमेंटेशन मिला दिया हमने स्पायरोगेरा के साथ, ठीक है। और नेक्स्ट है विंग्स, ठीक है, विंग्स है नेक्स्ट। देखिए यहाँ पे जो मैपल्स होते हैं, ठीक है, वो जो वो हवा में उड़कर जो वो दूसरी जगह चले जाते हैं, इसलिए हम उसको जो वो विंग्स बोल देते हैं। तो विंग्स का जो हम मैच कर रहे हैं वो कर देंगे मैपल्स के साथ। और लास्ट है स्पोर, ठीक है। स्पोर जो वो किसमें फॉर्म होता है, तो स्पोर जो वो किसमें फॉर्म होता है, तो ए फॉर्म होता है ब्रेड मोल्ड में, ठीक है, ब्रेड मोल्ड में। तो इसको हमने इसके साथ मैच कर लिया, ठीक है। I hope कि आप इसको समझ गए होंगे। नेक्स्ट यहाँ पे आंसर लिखे हुए हैं, ठीक है, आप इसको कंप्लीट कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। तो क्वेश्चन नंबर टेन है एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन है सारे, tick write the correct answer, ठीक है। वो रहा कि एक ऑप्शन जो वो सही होगा, इस पे जो वो आपने टिक करना है या इसका आंसर लिखना है, फोर में से कोई एक ऑप्शन सही होगा। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि the reproductive part of a plant is the, तो रिप्रोडक्टिव पार्ट कौन सा होता है? देखिए जो नेचुरल रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं वो होते हैं लीव्स, स्टेम और रूट्स, ठीक है, अ, या उनको हम जो वो वेजिटेटिव पार्ट बोलते हैं, ठीक है, वेजिटेटिव पार्ट सही रहेगा। तो जो वेजिटेटिव पार्ट होते हैं किसी प्लांट के, तो वो होते हैं लीव्स, स्टेम एंड रूट्स, ठीक है। जो फ्लावर है वो रिप्रोडक्टिव पार्ट है, ठीक है, क्योंकि फ्लावर और फ्रूट जो वो रिप्रोडक्टिव पार्ट है। तो ये पूछ रहा है कि reproductive part of a plant is, क्या आंसर हो जाएगा, फ्लावर इज आवर आंसर, ठीक है, flower is the reproductive part of the plant, so option four is correct, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं बी पार्ट इसका, the process of fusion of male and female gamete is called, ठीक है। तो इसको भी हम लोग पहले डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। जब फ्यूजन होता है male gamete and female gamete का, जो किस प्रोसेस से होता है, तो ये होता है फर्टिलाइजेशन प्रोसेस से, ठीक है। फर्टिलाइजेशन इसका सही आंसर हो जाएगा, option A is the correct option, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर, अच्छा इसी का जो वो सी पार्ट है, Mature ovary form the, ठीक है, जो ओवरी होता है वो कहाँ पे फॉर्म होता है, तो वो आपको बताया कि फ्रूट में जो है वो फॉर्म होता है, ठीक है, फ्रूट में। नेक्स्ट देखिए डी पार्ट इसका, स्पोर प्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म इज, ठीक है, जो स्पोर प्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म है, हमने अभी जो वो पिछले मैचिंग वाले क्वेश्चन में जो वो अभी देखा, जो ब्रेड मोल्ड होता है उसमें जो वो प्रोड्यूस होता है, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा सेकंड, सेकंड ब्रेड मोल्ड, ठीक है। तो हमारा लास्ट क्वेश्चन है इस चैप्टर का, लास्ट क्वेश्चन है Bryophyllum can reproduce by its, ठीक है, जो बोरोफिलम होता है वो रिप्रोड्यूस होता है किसके द्वारा, तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा लीव्स, ठीक है, तो leaves is the correct option, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा जो चैप्टर है वो कंप्लीट हो जाता है। देखिए हम हमने जो है वो पिछले चैप्टर जो कि इलेवेंथ चैप्टर है और अभी हमने जो वो ट्वेल्थ चैप्टर कंप्लीट किया, इसके जो वो एमसीक्यूज टाइप क्वेश्चन जो वो अभी नहीं किए, ठीक है। तो एमसीक्यूज टाइप क्वेश्चन जो है वो आपका टेस्ट होगा, तो इसको जो वो कंप्लीट करके आप टेस्ट की तैयारी करें। छोटे-छोटे जो भी पॉइंट मैंने बीच में बताए हैं उनकी आप प्रैक्टिस करें, आपका जल्दी ही एक दो दिनों में आपका टेस्ट होने वाला है दोनों चैप्टर का इकट्ठा ही। Okay, thank you and God bless you all.